आजकल कीटाणुओं से बचने के लिए दो ही तरीके बताए गए हैं। एक तो अपने घर में रहिए और दूसरा हर थोड़ी थोड़ी देर पे हाथ धोते रहिए। और वैसे भी आजकल हमारी मेड्स वगैरह भी नहीं आ रही हैं तो लेडीज़ को बर्तन धोना, घर का काम करना, ये सब भी करना पड़ रहा है तो इसकी वजह से भी हाथ बार बार पानी के कांटेक्ट में आता है। और जब हम बार बार साबुन से अपने हाथ धोते हैं तो उसकी नमी चली जाती है और डिटर्जेंट यूज़ करने से और बर्तन धोने वाला साबुन यूज़ करने से तो हाथ बहुत ही रूखे हो जाते हैं। तो आज मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगी जिनके लिए आपको बिल्कुल बाहर नहीं जाना है। आपके घर में रखी हुई ही कुछ चीज़ें हैं जो कि आपके हाथों को वापस से नरम बना देंगी। तो आइए देखें। पर उससे पहले बहुत स्वागत है मेरे चैनल इंस्पिरेशन ऑफ Prerna में। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर लीजिए, जिससे मैं जब भी नया वीडियो डालूं तो आपको नोटिफिकेशन ज़रूर मिल जाए। आजकल हम लोग दिन भर हाथ धो रहे हैं, किसी ना किसी तरह हमारे हाथ हर वक्त पानी के कांटेक्ट में आते हैं और वो रूखे पड़ जाते हैं और फिर उस रूखेपन को दूर करने के लिए हम लोग बार-बार लोशन लगा लेते हैं। लेकिन अगर उससे भी कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है तो कुछ घरेलू नुस्खे ट्राई करने में कोई हानि नहीं है। रात को सोने से पहले अपने हाथों के लिए बस पाँच मिनट निकालें और अपने हाथों पे जैतून के तेल या नारियल तेल से मालिश करें और फिर वैसे ही छोड़ दें। रात को बिल्कुल भी हाथ ना धोएं। सुबह जब आप उठेंगे तो अपने नरम मुलायम हाथों को देखकर आपका दिल खुश हो जाएगा और दिन बन जाएगा। अगर आपके घर में जैतून या नारियल का तेल नहीं है तो आप थोड़ा सा देसी घी लेकर भी अपने हाथों पर मल सकते हैं रात को। इससे भी हाथों की नमी काफ़ी हद तक वापस आ जाती है। बार-बार लोशन लगाने से बहुत अच्छा है कि आप थोड़ी सी पेट्रोलियम जेली अपने हाथों पर लेकर जब भी आप फ्री हों तो थोड़ी देर के लिए बैठकर उसे मसाज कर दें और बस थोड़े ही टाइम के लिए छोड़ दें। दिन में तीन चार बार ऐसा करने से आपके हाथों की पुरानी नमी और कोमलता वापस आ जाएगी और काफ़ी देर तक रिटेन भी रहेगी। लेकिन जब भी आपका हाथ वापस से साबुन के कांटेक्ट में जाए तो वापस आने के बाद फिर से थोड़ा सा पेट्रोलियम जेली अपने हाथों पर ज़रूर लगा लें। शहद में यानी कि हनी में हाइड्रेशन पावर होता है जो कि त्वचा में नमी को रिटेन करने में, बनाए रखने में मदद करता है। केवल शहद के कुछ बूंद हाथों पर लेकर उससे कुछ देर तक अपने हाथों पर अच्छी तरह मसाज करें और उसके बाद हल्के से गर्म पानी से अपने हाथों को धो दें। ऐसा करने से आपको जल्दी ही अपने हाथों पे वापस वही कोमलता और नमी दिखाई देने लगेगी।
हम सबके किचन में चीनी तो होती ही है और नींबू भी आसानी से मिल जाता है। तो अगर आप चाहें तो चीनी में थोड़ा सा नींबू और थोड़ा सा कोकोनट या ऑलिव ऑयल मिलाकर और उसके बाद उसे अपने हाथों पर स्क्रब की तरह अगर आप रब करें तो आपके हाथों की डेड स्किन निकल जाएगी और आपके हाथों की वही कोमलता और सुंदरता वापस आ जाएगी। अभी जो सिचुएशन है, हाथों को थोड़ी थोड़ी देर पे धोते रहना बहुत ज़रूरी है। तो किसी भी कंडीशन में हाथों को धोना अवॉइड बिल्कुल नहीं करें, लेकिन उसके साथ साथ अपने हाथों की मॉइस्चराइजेशन, उसकी नमी और सुंदरता का ख्याल ज़रूर रखें। मेरे ये नुस्खे ट्राई करें, इससे आपके हाथ हमेशा के लिए सुंदर और कोमल बने रहेंगे। धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिए।